ये छोटा भाई है अपना भाई जान अच्छा लेक भाई इसका छिलका उतारेगा ठीक और ये द्राद्टी तरह भी ठीक है इसी तरह का उजार चीए इसका अगर ज्रासा ये एसी लग जाए तब भी कोई बात नहीं है इसको तू ऐसे जाड़ेगा जी बड़िया करके ये जी शू का छिलका से भटाएगा तो जबरदस्ती नहीं इसको ऐसे कर से एक बार जग से मेहनत कर दे और यही समय बिलकुर ठीक है इसका पहले तो इसकी सपाई करें गुड़ाई कर और पंदर दिन बाद जुताई होगी हाँ पहले जुताई कर ले और फिर थाले वेले सहाँ कर जो करना हूं तो अच्री BLACK मालोस का टो बात मैं बता हुँगा तो यह यह जो किताब और बहुत नहींुक्र 296 मेरत को अच्छा इस में में आड़ोव सब्सक्रमृूट क्या बोलते हैं इसको आर्फम टेंकर किसे किताबूर्य मैं मैं यहा इ सर्य क में बहुत लगता है अमरुद में यहां जहां इसकी लेंड बन गए तुझे करना है यह इस लेट यह अगर ऐसा हलका से छिल भी जाए तो कोई बात नहीं है छिल का पूरा साफ करेंगा है इस यह है पूरा कि अहीं पर यह जानते हो जब इसमें है करते हैं बहुत लजदी कर लाते हैं डालिया आगे पीछे होती है जय बाजु आपकी यह तो यहां उति यहां वती है और दूसरा यह फंगस है बाद में फंगस लगी होगी अब यह कापर आक्सी किलोराइब या नहीं तो ब्लैट डाक्स पचास में लेगी दवा ब्लैट डाक्स पचास के आप लिखके देदो मैं देदूंगा देदूंगा इसकी सफाई करने के बाद पुराना बुरुष ले या कूची ले उससे इसकी पताई करनी है बस लोट साज़ा हमें अपने खेत में कराई थी वही चीज वह हां हां जो मैंने करवाई था समझ गया है समझे है यह इसकी पताई होनी है और कहां से ओगी पताई इतनी ल न न यहां से पूरा यहां से और यह इसको पूरा यह मैं लिख़ूंगा इस और प्यड़ों की पहले सफाई यह पताई तो चाहितो है रो आड देदू हरुए इसे करवाते इए ठीक है यह होंगे सो जमीन बहुत हार्ड है ना इसकी जी उसकी बजह से भी बिमाज लेटी है ला मैं लिख दूओं पुका गया दे तो जब है रहे मैं मैंसेज कर दो मैंसे